नियंत्रन वाल्व संभवत है द्रव वितर्ण प्रणाली का सबसे महत्वपूर्ण घटक है क्योंकि यह तरल पदार्थ के प्रवाह को नियंत्रित प्रक्रिया में नियंत्रित करता है HVAC प्रणालियों में नियंत्रन वाल्व का उप्योग मुख्य रूप से ठंडे पानी, गर्म पानी और कंडिन्सर पानी के प्रवाह को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है, जो इस खंड का विशय है वाल्व रेफ्रिजरेंट के प्रवाह को प्रतिबंधित करता है, जिससे रेफ्रिजरेंट उच्छ दबाव से निन्न दबाव में जाता है दबाव में इस परिवर्तन के परिणामस्वरू कुछ रेफ्रिजरेंट तरल से गैस में तुरंथ स्थानांतरित हो जाते हैं नियंत्रन वाल्व का उप्योग तरल पदार्थ के विभिन मापदंडों को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है, जिसके द्वारा आवश्यक विशिष्ट कार्य वांचित तरीके से उचित तरीके से पूरा किया जाता है विकल्पों में उल्लिखित अन्यकार्य दिशा नियंत्रन वाल्व के कार्य हैं अनुक्रम वाल्व और हाइड्रोलिक फ्यूज क्रमश है सबसे सरल और बहुत प्राचीन वाल्व बस एक स्वतंत्र रूप से टिका हुआ फ्लैप है जो एक दिशा में द्रव, गैस या तरल के प्रवाह को बाधित करने के लिए नीचे की ओर जूलता है लेकिन जब प्रवाह विप्रीत दिशा में चल रहा होता है तो प्रवाह द्वारा ही उपर धकेल दिया जाता है लेकिन जाता है